ब्राइट वल की ओनलाइन क्लास में आपका एक बार फिर से स्वागत है आज की क्लास में हम सीखने वाले हैं टेली टेली.erp9 टेली.erp9 की क्लास में आपको सबसे पहले टेली को स्टार्ट कर लेना होता है टेली.erp9 को और tally.rp9 को start करने के बाद में आपको company open कर लेना open करने के बाद में आप किस तरीके से कि screen आपके सामने आ जाएगी company किस तरीके से बनाते हो open करते है मैंने शुरू के एक से 5 वीडियो में आपको दिया हुआ है जाके आप channel पर देख सकते हैं आज की class में आपको सिखाने वाला होगी किस तरीके से जो आपने क्या एक accounting voucher में जो entry की थी या inventory voucher में जो भी voucher की थी वो vouchers को देखते कहते हैं voucher कह सकते हो entry कह सकते हो यहां पर इस तरीके से आपके सामने एक screen आ जाएगी इसमें कौन-कौन सी चीज है यहां पर देख रहे हो देख सकते हो और इस तरीके से यहां पर display day book की date दी सकते हो और particular में आप जाओगे तो यहां पर जैसे cash is state bank of india rent is salary यह सारे transaction आ रहे हैं साथ में आप देख सकते हो कि यहां पर VCH type दे रखा है VCH types के अंदर अगर जाओगे तो यहां पर आपको दिखाए देगा Contra की दो entry है यहां और payment voucher की यहां पर एक कुछ entry है दो entry है जर्नल के entry है sales की है परचेज की है डेविट नोडी है इसका क्या है कि वाउचर के types दिखाए जाते हैं और इस तरीके से यहां पर इनको समझ सकते हो कि आपके कौन कौन सी entry की हुई है और voucher नंबर की बात करें तो यह voucher नंबरे Contra के एक दो है फिर payment के एक दो तीन चार मलब हर voucher टाइप के अंदर एक से starting होती है इस तरीके से यहां पर नंबर दिये गये हैं जिने आप voucher नंबर बोलते हो दूसरा debit amount कितना है यहां पर यह debit amount दिया गया है then credit amount कितना होता है वो credit amount दिया गया है debit amount को invert quantity और F2 दबा के अलग एक particular date को भी देख सकते हो जैसे मैंने यहां पर 1.2.4 यानि कि 2 April के एंटरी देखने है तो मैं यहां पर इस तरीके से देख सकता हूं जो कि यहां पर इस समय ओपन खाली है और अगर मुझे यहां पर वापिस से हां पर 1.4 अपर एक अपरेल में आना है तो इस तरीके से हम यहां पर देख सकते हैं यदि हम चाहते हैं कि पूरे एक financial layer की पूरी entry देखना चाहें तो आपको alt के साथ F2 प्रेस करना होगा और या फिर मैं आपको बता रहा हूं यह जो मैं बता रहा हूं यहां पर भी दिया हुआ है देखो यह date है date पर क्लिक कर सकते हो F2 shortcut है यहां पर period दिया हुआ है यहां पर यह alt के साथ में F2 है यहां पर क्लिक करोगे तो इस तरीके से option आ जाएगा अब बताए गया है कि हापर फ्रों में कब से कब तक देखना चाहते है एक April 2023 से मैं start करना चाहता हूं और end करना चाहता हूं 31 तक 24 में तो पूरे के पूरे financial year की हापे आप देखोगे April 2023 से और 31 मार 2024 की सारी हापे जितनी भी entry होंगी वो देख सकते हो इसको down arrow की से आप नीचे इस तरीके से जा सकते हो तो आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए जय ही जय भरत